लसर्ना रस्मा मीठू भेर्वी ने पीवाथी पेटनों दुखावों मटे छे। गोण साथे 6 भेर्वी ने पीवाथी पेशाब करती वखते बरतराथी राहत मडे छे। चड़ानी दार ने PC ने चहरा पर लगावों पीमपल्स नहीं देखाए। जारे पन तमने अचानक ताव आवे त्यारे कोडाना तुकडा कापी ने कपाळ पर मालिश करो ताव ओछो थाई जशे। दांत मां दुखावों होई तो एलची नाखी ने चापीओ। जो तमे घानों सोजो ओचो करवा मागता हो तो दुगली ने बालीलो अने तेमा हलदर भेर्वी ने घा पर लगावो। गड़ामा इंफेक्शन होई तो हुफाडा पाणी मां थोडी हलदर अने मीठू उमेरी ने कोग्रा करो पुषकर आराम मढशे। दर्रोज लिम्डा ना साथ पांच पांच चाववाथी डायाबिटिस नियंत्रण मां रहे छे। उम्फाला पाणी मां मध भेर्वी ने पीवाथी किद्नी नी बीमारी दूर थाय छे। सफ्रजन खाधा पची तरतच पाणी ना पीवो नहींतर गळानू कैंसर थाय शके छे। जो तमने वारंबार मोधामा चान्दा पढ़वानी फरियाद रहती होए तो दर्रोज भोजन करया बाद गोल में चुस्वानू भुल्षो नहीं आम करवाथी फोल्ला मटे छे। चा साथे हर्दरनू सेवन करवाथी ग्यक्तिनू मृत्यू पढ़ थाय शके छे। तेथी चा साथे एवी कोईपण बस्तू नू सेवन न करो जेमा हर्दरनी मात्रा वधू होए। जे लोको लीला मर्चा नू वधू सेवन करे छे। तेओ कैंसर जेवी मोती बीमारी ओथी सुरक्षित रहे छे। आसू रोकी राखवा थी माथानों डुखावो गुस्सो अने ब्लड प्रेशर थाय छे। सवारे ब्रश करती वखते कोलगेट मां थोडा बैंकिंग सोडा मिक्स करो। आम करवा थी पीरा अने गंदा दान साफ थाई जाय छे। आमों अठ्वारिया मां बे त्रण वखत करो। गरम पाणी नी वाल धोवा थी वालना मूल नबला पड़े छे। गोर साथे वासी रोतली खावा थी व्यक्ती बीमार पड़े छे। जे स्त्रियों सवारे सव प्रथम स्नान करे छे। टेपने व्रुद्धवस्था जल्दी आवती नथी। जे व्यक्ती सांजे डुम्गरी खाय छे। तेने 25 लकेरी बीमारी थाय छे। उफाणा पाणी मां आदूनों रस भेरवी सांधा पत लगाववा थी सांधानों दुखावों मटे छे। उकालेलू पाणी पीवा थी बहला आवतू व्रुद्ध तत्व अटके छे अने शरीर रोग थी सुरक्षित रहे छे। जे महिलाओ हम्मेशा बैसीले जाडू लगावे छे ते कमरना दुखावा थी सुरक्षित रहे छे। कानमा आंगली थोडी बार राखवा थी तमारू मन ताजू थाई छे। जे लोको भैसनू काचू दूद पीवे छे तेमने कमरना दुखावानी फरियाद नथी थती। जो हलवा पीया रंगनों पेशा बहार आवे तो तमे आंत्रिक रिते स्वस्थ नथी। थन्डा पेणा अने कोल्ड कोफी ना वदू पढ़ता सेवन थी किर्णी ने जड़क थी नुकसान थाई छे। बपोरे घोजन साथे डुंगली खावा थी लोही पातरू थाई छे। लोकोने लोही जाडू होई तेमने बपोरे डुंगली नुँ सेवन अवश्यप करवू जोईए। आमली खावा थी मगज मजबूत थाई छे। जो नाना बालकोने रात्रे उंग ना आवती होई तो तेने चाटवा माटे मद आपो तेना थी तेने उंग आवशे। रात्रे दूधमा अडधी चमची हलदर मेर्वी ने पीवा थी व्यक्तीनों व्रुद्धत्व अटके छे। हलदरनों सेवन करवा थी व्रुद्ध चेहरोपण युवान बने छे। स्ट्रोपेरी नो रस पीवा थी लोही शुद्ध थाई छे। जो तमें दरोज नास्तामा एक वाटकी साबुदानानी खीर खावो तो तमारू वजन जड़व थी वद्षे। वजन वधार्वामा आ सवथी असरकारक रीत छे। जे लोको माटीना वासर नो उप्योग करे छे तेओ रोगो थी सुरक्षित रहे छे। माटीना वासर मा खोराक रांधवा थी आपना शरीर ने जरूरी मिनरल्स मरे छे। आमली औने आदूनू पाणी पीवा थी शरीर मी चल्दी ओगले छे। अने चहरा पर डाग धम्बा दूर थाई छे। उनालामा गोडानू पाणी पीवु जोईये, तेनाथी परसेवो ओछो थाय छे, अने शरीर थंडू रहे छे, गोडानू पाणी पीवु स्वास्थ्य माटे पण सारू छे. एलची ने गरम पाणी साथे खाओ तेना थी सारी उंग आवशे, अने नसकोरानी समस्या पण दूर थाय छे. सुती वकते क्यारे खावू नहीं, आना थी श्वसन संबंधी रोगनों खत्रो वधी जाय छे. ठंडू दूधना पीवो दूध थोड़ू गरम होय त्यारेज पीवु जोईये. डुंगली कापी ने तेना पर थोड़ो लिंबू नीचोवी ने खावा थी, तेनू सेवन करवाती अपचोनी समस्या पण दूर थाय छे. कारेलानों उकालों हृदेना दर्दी माटे खूबज फाइदा कारक छे, तेना थी लोही पर स्वस्थ थाय छे. जामफर ना थोड़ा नाना पान लो, अने तेने पीसी लो, पची तेने पाणी माँ ओगाली तेनू सेवन करो, तेना थी पेतनों दुखावो बंध थाय जाय छे. जो तमें लात्रे पेशाब करवा माटे उठो छो तो, उठता पहला एक मिनिट माटे बैद पर बैसी ने तमारी अंगलियो अने अंगूठा ने हलावो, ते पची बोश्रूम माँ जाओ आम करवा थी आपनों लोही आपना मगज अने रुदै सुधी सरवताथी नास्तो करो, आना थी मगज सक्रिय रहे शे अने एने तेनू लेवल जडवाई रहे शे। दिगसभर नों थाक दूर करवा माटे गरम पाडी मा नानी इलाईची नाखी ने पीवो थाक दूर थशे। जाइफर ने पत्थर पर घसी ने तेनी पेस्ट चहरा पर लगावा थ दाग धब्बा दूर थाए छे। जो तमारा शरीर मा लोही नी उनप होई अने तमने सतत थाक लागतो होई तो बिचूट अने दाडम नों रस्तीवो तेना थी तमारा शरीर मा लोही वद्शे अने तमे स्वस्त अनुभवशों। सवारे स्नान कर्या पछी फक्त तमारा अ कारणे हीक आवे छे अने फसायली वस्तू बहार आवे छे। त्वचा अने दांतना स्वास्थ्य माटे दाडम खूब ज असरकारक होवा नों कहवाई छे। तेमज तेमा थी मर्तू विटामिन दांत में चमकदार पण बनावे छे। दाडमनों सेवन चहरा परनी कर्चलिय परती अटकावे छे। रोज आम्रानों मोर्वो खावा थी तमें विटामिन सी नी उरब अनुभवशो नहीं। सुता पहला एक ग्लास नवशेकू दूद एक चमची शुद्ध घी भेलवी ने पीवू जोईए। स्नान कर्या पच्छी कान पाछर तेल लगावो मगज ते शरीर गोरू बने छे। चड़ानी दालने वरियारी मां भेलवी ने खावा थी हम्मेशा युवानी जडवाई रहे छे। जो तमने नब्राई लागे तो काजू नो उप्योग करो। गोर खावा थी लोही साफ रहे छे। जम्या पच्छी दरोज गोर खावा थी पेट थंडू रहे छे अने गेस नथी थतो। जारे पण तमें दही अथवा लसीनू सेवन करो छो तो तेना थी पच्छी तरतज केरा नखा। जो तमें तमारे वजन ओछू कर्वू होई तो लिम्बू कोबी अने काकडी खावो। जो तमने खूबज मानसिक टेंशन होई तो बधू पाणी पीवो।